नमस्कार आप देख रहे एवी स्टार न्यूज और मैं हूँ आपके साथ प्रीती कैंसर उन बिमारियों में से एक है जो किसे भी इंसान के जीवन को अंदर तक जहन जोड़ देता है हाला कि कैंसर कई प्रकार के होते हैं और आजकल महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर का खत्रा जादा देखने को मिल रहा है ब्रेस्ट कैंसर के क्या लक्षन होते हैं और उनका बचाव कैसे करें जानने के लिए देखे एवी स्टार की ये खास विपोट हर साल चार फरवरी को विष्व कैंसर दिवस मनाये जाता है कैंसर एक ऐसी बिमारी है जो तेजी से महिलाओं को अपनी चपेट में ले रही है महिलाओं में स्टन कैंसर का खत्रा सबसे ज़ादा बढ़ रहा है स्टन कैंसर के प्रती जाग रुकता ना होने की वज़े से ये बिमारी दिन प्रती दिन फैलती जा रही है यदि स्टन कैंसर के लक्षनों से हम अवगत हो तो इसे शुरुवात में ही रोका जा सकता है आईए जानते हैं इनके लक्षन स्टन कैंसर का सबसे परमुक लक्षन है स्टनों में गाठ होना अगर आपको अपने स्टन में गाठ की शिकायत हो रही है तो इसे बिलकुल भी हलके में ना ले और तुरंती डॉक्टर की सलाह ले इसके अलावा स्टन अंदर की तरफ रहना और तरल पदार्थ आना या पपड़ी बनना भी स्टन कैंसर के लक्षनों में शामिल है स्टन पर चकत्ते या सूजन आना स्टन के आकार में बदलाव आना भी स्टन कैंसर का प्रमुक लक्षन है स्टन कैंसर के लक्षनों को अगर शुरुवात में ही पकड़ लिया जाये तो तुरंत इलाज कराया जा सकता है और इस जानलेवा बिमारी से छुटकारा पाया जा सकता है स्टन कैंसर का पता लगाने के लिए मेमोग्राफी करवानी चाहिए मेमोग्राफी से कैंसर की बिमारी का पता लगता है इसलिए 40 से अधिक उम्र की महिलाओं को मेमोग्राफी करवाते रहनी चाहिए इसके अलावा अगर आपके घर में पहले किसी महिला को स्टन कैंसर हो चुका है तो आपको डॉक्टरों की सलाह लेकर हर वर्ष मियोग्राफिय टेस्ट करवाना चाहिए ऐसा करने से आप आसानी से पता लगा सकती हैं कि आपको स्तन कैंसर तो नहीं इसके अलावा अगर आपके स्तन में दर्द या स्तन का आकार बदलने लगे इस थिती में भी आप एक बार डॉक्टर से इस बारे में जरूर बात करें स्तन कैंसर से बचाव के लिए आपको स्वस्था आहार लेना चाहिए अपने आहार में हरी-Hari पत्तेदार सबजियों और फलों का सेवन जरूर करें अधिक मात्रा में अनार खाएं अनार में कई ऐसे प्राकृतिक तत्व पाई जाते हैं जो Stun Cancer को रोकने में काफी मददगार होते हैं अक्रोट का सेवन भी Stun Cancer को रोकने में प्रभावी है अक्रोट में कई ऐसे पोशक तत्व जैसे विटमिन E, विटमिन B6, कैल्शियम और खनिज पदार्थ पाई जाते हैं जो कैंसर सेल्स को बढ़ाने से रोकती है अगर आप नियमित रूप से अक्रोट का सेवन करेंगे तो स्टन कैंसर होने की संभावना कम हो सकती है आशा करते हैं कि ये जवानकारी आपके लिए फायदमंद रहा होगा तब तक के लिए स्वस्त रहें और जुड़े रहें एवी स्टार के साथ